Hey guys, welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो ये देखिए, मैंने bangles बनाए हुए हैं। ये देखिए कितने ब्यूटीफुल bangles लग रहे हैं। ये मैं आपको बताऊंगी कि मैंने किस तरीके से इनको बनाया है। ये मैं इनको पहन के दिखाती हूँ, ये कितने सुंदर लग रहे हैं। ये देखिए बहुत ही प्रिटी bangles बन के रेडी हुए हैं। और मैं आपको वो ये भी बताऊंगी कि आप कैसे बना सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने ग्रीन कॉम्बो में इसको रखा है, ग्रीन एंड गोल्डन, और ये वाइट एंड गोल्डन कलर उसमें है। बहुत इजीली ये बन जाता है। तो चलिए हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और मैं बताती हूँ कि मैंने किस तरीके से इनको बनाया है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
तो अभी मैंने जो bangles दिखाए हैं आपको, वो मैं इस बॉटल से बनाऊंगी। ये कोल्ड ड्रिंक की बॉटल है, तो इस बॉटल से मैं बैंगल बनाऊंगी। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना कि मैंने किस तरीके से बैंगल बनाए हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और बैंगल बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बॉटल के ऊपर निशान लगा लेंगे कि हमें कितनी साइज़ का बैंगल बनाना है और उस हिसाब से हम इसको डिवाइड कर लेंगे। बैंगल के लिए हम यहाँ से लेके यहाँ तक मार्कर से निशान लगाएंगे, कुछ इस तरह से। ये देखिए, नीचे भी हम ऐसे ही निशान लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने बैंगल बनाने के लिए ये मार्कर से निशान लगाया है और एक ये, तो इतना हिस्सा हमें कट कर लेना है। तो मैं इसको कट कर लेती हूँ पहले। तो कैंची की मदद से आप आराम से इसको कट कर लीजिएगा इतना। और इनका मतलब आपको ये पूरा अगर बैंगल बनाना है, एक बड़े साइज़ का बैंगल बनाना है तो आप पूरा भी रख सकते हैं, अदरवाइज़ आप इनको ऐसे डिवाइड कर सकते हैं। आपको मैं यहाँ पे 4 बना रही हूँ bangles.
इस तरीके से। तो ये देखिए 1 2 3 4, ये मैंने 4 हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। अब मैं इनको कट कर लूँगी। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इनको कट कर लिया है। ये 4 bangles बनेंगे इसमें। ये देखिए अभी ये थोड़ा शार्प एज है, ये आप देख सकते हैं कॉर्नर पे। तो मैंने कुछ इस तरीके से कैंची की मदद से इनको कट कर लिया है। तो नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो ये बैंगल की शार्पनेस हटाने के लिए कॉर्नर पे थोड़ा सा रफ है ये, तो यहाँ पे मैंने प्रेस लिया है। ये हल्का गरम है, ज़्यादा गरम मत करिएगा, हल्का गरम है। इसको सिंपल सा ऐसा करना है, इसकी शार्पनेस थोड़ी सी ख़त्म हो जाएगी और ये चुभेगा भी नहीं। ये देखिए आप I think देख पा रहे होंगे। ये देखिए, तो बाकी भी मैं कर लेती हूँ अच्छे से, फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि प्रेस की मदद से मैंने इस बैंगल की रफनेस ख़त्म कर दी है। तो अब ये bangles बनने के लिए एकदम तैयार हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें ये जो लेस है इस लेस का यूज़ करेंगे। ये ग्लू है, तो मैं बताती हूँ कि कैसे यूज़ करेंगे। इसके ऊपर हमें लपेटना है। तो सबसे पहले हम ग्लू अप्लाई करेंगे। ये फैब्रिक ग्लू है, आप कोई सा भी ग्लू यूज़ कर सकते हैं, फेविकॉल भी यूज़ कर सकते हैं। ग्लू अच्छे से अप्लाई करिएगा क्योंकि लेस में भी ग्लू लगना चाहिए और अच्छे से इसको सेट होना चाहिए। ये देखिए ग्लू अप्लाई कर दिया है। अब हम सबसे पहले ये अंदर साइड इसमें से लेस लगाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं इसमें लेस अप्लाई करूँगी और इसके बाद ऊपर साइड लाते हुए इसको हमें राउंड राउंड कवर करके पूरा bangles कवर करना है लेस से। ये देखिए, तो लेस थोड़ा सा बड़ी है, थोड़ा टाइम लगेगा। ये देखिए अच्छे से चिपकना चाहिए, इसलिए ग्लू आपको अच्छी अप्लाई करना पड़ेगा। ये देखिए ऊपर से बैंगल कवर करते हुए कुछ इस तरीके से हम पूरे जहाँ जहाँ हमने ग्लू अप्लाई किया है, ये देखिए ऐसे कवर कर देंगे इसको।
पूरे bangles को हम सेम इसी तरह से पूरा कवर करेंगे लेस से। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम करेंगे, गैप नहीं होना चाहिए लेस में, इसलिए मैं इसको पूरा अच्छे से कवर करती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ और फिर आपसे मिलती हूँ। ये देखिए जैसे ये मैंने लगाया है, मैं पूरे बैंगल पे कवर कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको।
तो ये देखिए मैंने पूरा इसको लेस से कवर कर लिया है। लग रहा है ना एक बैंगल की तरह बिल्कुल, अब लग नहीं रहा है बिल्कुल कि ये एक plastic bottle का हिस्सा है।
तो ये देखिए बाकी bangles में भी मैंने अच्छे से लेस लगा दी है। ये देखिए अब लग भी नहीं रहा है कि ये plastic bottle से हम bangles बना रहे हैं। तो चलिए हम इनको थोड़ा सा और डेकोरेट करते हैं।
तो अब हम इन बैंगल को और थोड़ा सा सुंदर बनाएंगे कुछ मोती और चैन का यूज़ करके। ये देखिए मेरे पास कुछ मोती हैं और ये चेन है, तो चेन हम इसमें अप्लाई करेंगे। तो मैं सेंटर में चेन अप्लाई करूँगी। तो पहले हम ग्लू अप्लाई कर लेते हैं। ये देखिए बीचों बीच अच्छे से ग्लू अप्लाई कर दिया है। अब मैं इसमें चेन लगाऊंगी। मैं इसको यहाँ पे कट कर दूंगी। यहाँ पे ये ख़त्म हो गया। ये देखिए चेन मैंने अप्लाई कर दी है। तो अब हम ये अप्लाई करेंगे। तो इसके लिए भी मैं ग्लू लगाऊंगी। ये देखिए ऐसे मैं वन बाय वन बाय पूरा कवर कर लेती हूँ, फिर मिलती हूँ।
तो ये देखिए मैंने अच्छे से एक साइड पूरे मोती लगा दिए हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है अभी ही। अब मैं दूसरी साइड भी ऐसे ही सेम मोती अप्लाई करूँगी ग्लू की मदद से।
ये देखिए मैंने दोनों साइड अच्छे से मोती अप्लाई कर दिए हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लुक आ रहा है मोती लगाने के बाद। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब मैं इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करूँगी। तो ये देखिए अब इसको और सुंदर बनाने के लिए मैं इसमें ये जो बॉल चेन है इसका यूज़ करूँगी। ये देखिए मोतियों के साइड साइड में अभी जगह है तो मैं इसमें बॉल चेन का यूज़ करूँगी। ये देखिए कितना सुंदर लुक आ रहा है, देखने पे भी बहुत बढ़िया लगेगा और पहनने पे भी बहुत सुंदर लगेगा। तो सबसे पहले मैं ग्लू अप्लाई कर दूँगी। तो ये मैं फैब्रिक ग्लू ही अप्लाई करती हूँ, आप फेविकॉल भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए पहले मैं ग्लू अप्लाई किया है। अब इसके बाद मैं ये बॉल चेन है उसका यूज़ करूँगी। कुछ इस तरीके से इसको लगाऊंगी। ये देखिए ग्लू अप्लाई करते जाएंगे हम और बॉल चेन का भी यूज़ करते जाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं इसको लगाऊंगी। बहुत ही सुंदर लुक आता है लगने के बाद। ये देखिए, तो ये देखिए मैंने लगा दी है पूरी बॉल चेन। अब मैं इससे टूल की मदद से बाकी की बॉल चेन कट कर दूंगी, जितनी हमें ज़रूरत है उतनी ही लेंगे। ये देखिए अब मैं इसको अच्छे से सेट कर दूंगी। ये देखिए एक साइड लगा ली है मैंने। अब मैं दूसरी साइड भी इसको सेम बॉल चेन की मदद से इसको डेकोरेट कर देती हूँ। ये दूसरी साइड भी लगा देती हूँ। तो ये देखिए दोनों साइड मैंने बॉल चेन लगा दी है। कितना सुंदर ये बैंगल बनके तैयार हुआ है, आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। ये देखिए तो बाकी भी मैं bangles ऐसे ही रेडी कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए दोनों बैंगल मैंने रेडी कर लिए हैं। हम 4 बैंगल बनाने वाले थे, तो 2 बैंगल मैंने इस डिज़ाइन के बनाए हैं और 2 बैंगल मैंने दूसरी डिज़ाइन से बनाए हैं। ये देखिए इसमें मैंने ग्रीन और गोल्डन कलर का यूज़ किया है। ये देखिए ये भी बहुत सुंदर लग रहे हैं। और दूसरे वाले bangles में मैंने ये वाले bangles में मैंने वाइट एंड गोल्डन का यूज़ किया है। ये देखिए कितने सुंदर लग रहा है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन से bangles ज़्यादा पसंद आए। ये देखिए इनका लुक कितना अच्छा लग रहा है। और आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि अब ये लग रहे हैं कि plastic bottle से बनाए हुए हैं। ये देखिए कितने प्रिटी bangles लग रहे हैं। तो अब मैं इनको दिखाती हूँ आपको, पहन के भी दिखाती हूँ कि लुक वाइज ये कैसे लगते हैं पहनने पर। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, वाओ बहुत ही प्रिटी लग रहा है। मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है कि ये plastic bottle से बनाए हैं। ये देखिए ग्रीन वाला भी बहुत बढ़िया लुक देता है। ये देखिए बहुत आसान है इनको बनाना, बहुत इजी तरीके से हम इनको बना सकते हैं। ये देखिए कितनी सुंदर लग रहे हैं ये।
सो गाइस, मैंने यहाँ पे आपको ये bangles बताया बनाना। अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको कौन सा सेट अच्छा लगा। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।